नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं सामाजिक विज्ञान के यानी कि Social Science के मोस्ट important MCQs देखने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने वाले हैं। एक एक करके सभी के उत्तर को देखेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखना है, वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। और यह दूसरा वीडियो है, फर्स्ट वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न जो है यहाँ पर दिया हुआ है कि इनमें से कौन नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है? इनमें से कौन नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है? ऑप्शंस यहाँ पर दिया हुआ है सूर्य का प्रकाश, हवा, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। देखिए नवीकरणीय संसाधन जो होता है वैसा वैसे संसाधन नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं जिनका शीघ्रता से नवीकरण हो जाता है, अर्थात जिनका शीघ्रता से नवीकरण हो, अर्थात जिनको दोबारा हम यूज कर सकते हैं, दोबारा उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि सूर्य ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा हो गया, ये सब हो गया, ठीक है, जिनका शीघ्रता से नवीकरण हो जाता है, जिनका दोबारा उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है सूर्य का प्रकाश, हवा, तो ये दोनों सही हो जाएंगे, ठीक है, सूर्य का प्रकाश और हवा। तो ऑप्शन सी को सही करेंगे, ए और बी दोनों, यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी ये दोनों सही हैं, तो ऑप्शन सी राइट होगा, ए और बी दोनों, सूर्य का प्रकाश और पवन ऊर्जा, यहाँ पर हवा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका right answer, option C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया हुआ है कि विश्व की सबसे विश्व की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? विश्व की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? तो आपको याद रखना है ग्यारह प्रतिशत, ठीक है, ग्यारह प्रतिशत जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे यहाँ पर, यहाँ पर जैसे कि पूछा है कि विश्व की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है, अगर आपको यहाँ पर पूछ दे विश्व की जगह यहाँ पर भारत लिख देगा, ठीक है, भारत में कितने प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है, तो आपको सही करना है सत्तावन परसेंट, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, सत्तावन परसेंट। और यहाँ पर आपको पूछा है विश्व की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि दक्कन पठार पर कौन सी मृदा पाई जाती है? देखिए दक्कन पठार पर जो है काली मृदा पाई जाती है, आपको याद रखना है काली मृदा, ठीक है, काली मृदा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न संख्या चार कि विश्व का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक देश कौन है? विश्व का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक देश कौन है? ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है ब्रिटेन, भारत, ऑस्ट्रेलिया, चीन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। आपको मैं यहाँ पर बता देता बता देता हूँ कि जो ऑस्ट्रेलिया है ये बॉक्साइट हो गया आपका, सोना हो गया, सोना हो गया, हीरा हो गया, लौह अयस्क हो गया, लोहा अयस्क हो गया, टीन हो गया, यूरेनियम हो गया, ठीक है, निकेल हो गया, इन सभी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है ऑस्ट्रेलिया, ये आपको याद रखना है। सोना, लोहा अयस्क, हीरा, टीन, यूरे, यूरेनियम, निकेल, इन सभी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है ऑस्ट्रेलिया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश। कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो आपको याद रखना है ब्राजील, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ब्राजील हो जाएगा। वहां कहवा को कहवा को जो है फजेंडा कहा जाता है, बड़े बागान को, कहवा के बड़े बागान को क्या कहा जाता है? फजेंडा कहा जाता है। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ब्राजील हो जाएगा। कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? ब्राजील है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि किसे उद्योग की जननी कहा जाता है? किसे उद्योग की जननी कहा जाता है? ऑप्शन है यहाँ पर लोहा, तांबा, कोयला, पेट्रोलियम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कोयला। कोयला को उद्योग की जननी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके सामने यहाँ पर प्रश्न संख्या सात कि भारत की प्रथम आधुनिक लोहा इस्पात उद्योग कौन है? भारत की प्रथम आधुनिक लोहा इस्पात उद्योग कौन है? टेलको, टिस्को, बीएसएल, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टिस्को हो जाएगा, ठीक है, टिस्को, ये आपको याद रखना है। सन 1907 में, सन 1907 ईस्वी में जमशेदपुर, जमशेदजी टाटा के द्वारा स्वर्णरेखा और खरखई नदियों के संगम पर, ठीक है, साकची नामक स्थान पर, आपको याद रखना है साकची, साकची नामक स्थान पर आधुनिक लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना की गई थी, यानी कि टिस्को की स्थापना की गई थी। आपको डेट याद रखना है 1907 ईस्वी में, ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखें और सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक एक लाइक करें, ठीक है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करते हो, शेयर करते हो तो नेक्स्ट वीडियो भी आपको मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर प्रश्न संख्या आठ को ध्यान से देखिएगा, ये दूसरा वीडियो है। फर्स्ट वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, आपको प्लेलिस्ट चेक करना है, ठीक है, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कि विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश कौन है? विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश कौन है? ये सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश कौन है? चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, श्रीलंका। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका जो है विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश है। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाला देश, तो प्रथम नंबर में चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है, प्रथम स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है और तीसरे स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि कश्मीर से कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत का विस्तार कितना है? कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत का विस्तार कितना है? तीन हजार किलोमीटर, तीन हजार दो सौ किलोमीटर, चार हजार दो सौ साठ और दो हजार किलोमीटर। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत का विस्तार जो है तीन हजार दो सौ किलोमीटर है, ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, अंग्रेजों अंग्रेजों को बंगाल से सीमित क्षेत्र में व्यापार की इजाजत किसने दी थी? अंग्रेजों को बंगाल से सीमित क्षेत्र में व्यापार की इजाजत किसने दी थी? व्यापार करने के लिए इजाजत किसने दी थी? शाहजहां ने। ये आपको याद रखना है, ऑप्शन बी शाहजहां इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि सिपाही विद्रोह कब शुरू हुआ था? सिपाही विद्रोह कब शुरू हुआ था? अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन, सोलह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिपाही विद्रोह जो है अठारह सौ सत्तावन में शुरू हुआ था, ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून कब पारित हुआ? हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून कब पारित हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है, अठारह सौ छप्पन आपको याद रखना है, हिंदू हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ पर, कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? आपको याद रखना है ए ओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई थी, ए ओ ह्यूम, ठीक है। मैं यहाँ पर साल भी लिख देता हूँ, अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ पचासी ईस्वी में जो है इसकी स्थापना हुई थी, आपको याद रखना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर संविधान द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य प्रदत्त है? प्रदत्त है संविधान द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य प्रदत्त है? दस, आठ, सात, ग्यारह। आपको बता दूं संविधान द्वारा ग्यारह मौलिक कर्तव्य प्रदत्त है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट होगा, ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को कंप्लीट देखना और वीडियो को लाइक करना, ठीक है। नेक्स्ट है, लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? वल्लभ भाई पटेल को, महात्मा गांधी को, सुभाष चंद्र बोस को, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। और आपको ये भी याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन है। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि भारत के प्रथम गृह मंत्री, तो आपको लिखना है वल्लभ भाई पटेल, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्रथम गृह मंत्री, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो यहाँ पर, प्रथम दृष्टता रिपोर्ट एफआईआर कहाँ दर्ज की जाती है? प्रथम दृष्टता रिपोर्ट एफआईआर कहाँ दर्ज की जाती है? संबंधित जिला में, पुलिस मुख्यालय में, संबंधित थाना में, कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा संबंधित थाना में जो है एफआईआर दर्ज की जाती है। तो ऑप्शन नेक्स्ट है यहाँ पर कि अस्पृश्यता का अर्थ है, अस्पृश्यता का अर्थ है जो छूने योग्य नहीं है, जो दिखाई ना दे, मानव तस्करी, बंधुआ मजदूरी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जो छूने योग्य नहीं है, ठीक है, वो अस्पृश्यता कहलाती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो, एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कोरोना वायरस के कोरोना वायरस के पहले मामले की पहचान कहाँ हुई थी? कोरोना वायरस के पहले मामले की पहचान कहाँ हुई थी? बीजिंग के अंदर, शंघाई, वुहान या इस्लामाबाद? तो आपको याद रखना है वुहान शहर के अंदर, ठीक है, वुहान शहर के अंदर जो है कोरोना वायरस के पहले मामले आई थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वुहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान कब आरंभ हुआ था? सर्व शिक्षा अभियान जो है 2000 से 2001 के बीच में, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुकन्या समृद्धि योजना, सुकन्या समृद्धि योजना कब लागू की गई थी? 2012 में, 2014, 2016, 2005। सुकन्या समृद्धि योजना कब लागू की गई थी? 2014 के अंदर, ठीक है, 2014 ईस्वी में इस योजना लागू की गई, इस योजना, योजना को लागू की गई थी। ये बालिकाओं की समृद्धि से संबंधित योजना है, ठीक है, ये बालिकाओं की समृद्धि से संबंधित योजना है जो कि 2014 ईस्वी में इसको लागू किया गया था, सुकन्या समृद्धि योजना। तो ये थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, सभी दोस्तों में शेयर कर देना और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।